हेलो, हाय, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? बहुत अच्छे होंगे, यही मैं आशा करती हूँ। तो चलिए, ये पर्सनल रीडिंग नहीं है, ये तो आप जानते ही हैं, जनरल रीडिंग है। तो जनरल रीडिंग में क्या लेकर आए हैं आज? आज देखते हैं कि modern deck and classic deck, इनमें से आपको चुनना है। कैसे? या तो आप चुन लीजिए ये या ये। ये किस लिए चुनना है? क्योंकि आप ये सोचिए कि ये आपका नाम है, आपका नाम जिस भी लेटर से स्टार्ट होता है, A C E ji I K, M O Q S U W Y और B D F H J L N P R T V X Z, इन सभी में से किसी एक अक्षर से आपका नाम शुरू होता है। तो देख लेते हैं कि आप किस बारे में सोच रहे हैं और क्या करना चाहते हैं। हाँ, अगर आपको पर्सनल रीडिंग करवानी है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, और अगर एस्ट्रोलॉजिकली दिखवाना है कि आपकी शादी कब होगी या आप इतने बड़े हो चुके हैं कि आपको अपने बच्चों की शादी की चिंता है तो अपने बच्चों के बारे में पूछ लीजिए, और अपने बच्चों के मैच करवाना है एस्ट्रोलॉजी के थ्रू कि ये मैच वर वधू का बिल्कुल सही रहेगा, या अगर आपको विदेश में जाके कुछ पढ़ाई करनी है या बिजनेस करना है तो बाहर जाने का योग कब बन रहा है, शादी का योग कब बन रहा है, क्या ये शादी ट्विन फ्लेम के साथ होगी या नहीं, क्या आप दोनों ट्विन फ्लेम हैं या नहीं, या फिर आप लोग एक दूसरे के कब होंगे, कौन से ईयर में होंगे, और उसके लिए क्या गाइडेंस है, क्या प्रिकॉशंस है, क्या remedies है, उसके लिए आप मुझे कांटेक्ट कीजिएगा। ठीक है, और भी सर्विसेज मैं देती हूँ, उसके लिए आप मुझे फ़ोन पर बात कर सकते हैं। फ़ोन पर बिज़ी हुई तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है, मैं आपको कॉल बैक कर दूँगी अदरवाइज़। यहाँ पर ये मैस-, ये लेटर्स हैं, आप इन दोनों में से किसी एक को चुन लीजिए। गहरी सांस लें और आपका नाम का अक्षर जिससे भी शुरू होता है उसे चुनें। Thank you so much, आपने इस फर्स्ट कार्ड को चुना है। तो चलिए देख लेते हैं आपके लिए क्या रीडिंग निकल कर आ रही है, किस बारे में आप सोच रहे हैं, लव साइड में, करियर साइड में। एंजल्स प्लीज़ बताएं और ठीक तरीके से गाइड करें। Thank you so much angels, आप, आप सभी को गाइड कर रहे हैं। Thank you, thank you so much. और ये रीडिंग अगर आपको रेजोनेट करती है तो बहुत अच्छी बात है, और साथ ही साथ अगर नहीं भी करती है तो कोई बात नहीं, क्योंकि ये पर्सनल रीडिंग नहीं है। पर्सनल रीडिंग में एग्जैक्ट निकल कर आ जाता है ना आपका क्या है क्या नहीं है, क्या सोच रहे हैं आप, ठीक है। Reverse, nine of nine of swords, ace of cups, two of wands, three of pentacles. यहाँ पर ये समझ में आ रहा है कि बहुत ज़्यादा स्ट्रगल आपने देखा है, बहुत ज़्यादा एक बहुत ही अच्छी पर्सनालिटी आपकी थी, वर्सेटाइल डायनेमिक पर्सनालिटी, लेकिन वो ख़त्म सी हो गई है, क्योंकि एंजल्स भी यही आपको, अ, आशीर्वाद देते थे, ब्लेसिंग्स देते थे, क्योंकि इमोशन से आप भरे हुए हैं। आप एक तरह के हीलर हैं, आप बॉर्न हीलर हैं, आप मतलब पैदाइशी आप इस तरह से हुए, आपकी आंखें बोलती हैं। जब आप किसी को हील कर रहे होते हैं, आपकी आंखों से में देखकर ही वो हील हो जाते हैं या आपकी बातों से हील हो जाते हैं। आप इस तरह के हैं, लेकिन आपने दुख बहुत उठाए हैं। क्या करें, जो हीलर्स होते हैं वो दुखी भी पहले बहुत होते हैं, क्योंकि बिना दुख सहे आप किसी और का दुख नहीं जान सकते ना। और अगर सिर्फ कोर्स करके किया जाए ना, हाँ मुझे बनने का शौक़ है, तो वो उतना परफेक्टली नहीं बन पाते। अगर वही बात है ना, अगर सोने को हम गढ़ते हैं, ज्वेलरी बनाते हैं, नए नए तरीके के उसमें आभूषण स्टाइल्स और डिज़ाइंस बनाते हैं, तो उसके लिए पहले सोने को तपाना पड़ता है ना। तो ईश्वर भी हमें ऐसे ही करता है, पहले खूब तपाता है, खूब कष्ट देता है, हर तरह के चैलेंजेस आपके सामने रखता है, तो आपको प्रिपेयर कर रहे होते हैं वो ईश्वर, अलमाइटी गॉड आपको प्रिपेयर कर रहे होते हैं कि आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी अच्छी तरीके से निभा पाओ। किस तरह की रिस्पॉन्सिबिलिटी? सारे रिवर्स आए हैं। रिस्पॉन्सिबिलिटी किस तरह की? ताकि आप दूसरों को हील कर पाए। यहाँ इसीलिए मैं ये कह रही हूँ कि आप बहुत ही वर्सेटाइल पर्सनालिटी थी, डायनामिक पर्सनालिटी थी, ऑथेंटिसिटी आपके अंदर काफ़ी अच्छी थी, ए सी ई इन सब लेटर्स से जिनका नाम स्टार्ट होता है। लेकिन कुछ ना कुछ परेशानी इस तरह की आई कि आप समझ ही नहीं पाए कि ये क्या हुआ मेरे साथ, ये ऐसा क्यों हुआ, मैंने तो ऐसा कुछ नहीं कहा या किया। अचानक से इस इतनी सारी प्रॉब्लम्स आपके सामने आ गई और आप अकेली पड़ गई। मुझे अकेले ही बोलना पड़ रहा है क्योंकि यहाँ पे क्वीन है, हाई प्रिस्टेस है। बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें आपने झेली, लेकिन आगे परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, आपके लीगल केसेस चल रहे हैं, ठीक है, लेकिन चिंता ना करें, ये लीगल केसेस भी आपके अगेंस्ट नहीं जाएंगे। ऑब्लिगेशंस बहुत हो गई। अगर आपने बिल्कुल सही काम किया है और आप बिल्कुल फ्री स्पिरिट हैं और आपने अपनी लाइफ से बहुत कुछ सीखा है, एक्सपीरियंस हुए हैं, तो आपकी, आपकी अच्छाई कहीं गलत नहीं जाएगी, कहीं वेस्ट नहीं जाएगी, क्योंकि आप एक रिस्क टेकर हैं। आप कहते हैं बस रिस्क ले लेना, बस जो भी होगा देखा जाएगा, जब मैं सही हूँ तो फिर किस बात का डर है। अपने आसपास जितने भी तरह के ये श्रूड टाइप के लोग हैं ना, डोमिनेटिंग लोग हैं, ये सब आपका पीछे से तो प्रेस करते हैं, वाह यार इतना हम दुख दर्द देते हैं और ये बार बार आके खड़ी हो जाती है, अपना स्टैंड ले लेती है। ये आपने किया है, अपने इमोशंस को पूरी अच्छी तरीके से संभाला है। Three of cups celebration, angels three of cups आया है यहाँ पर, ये किस लिए आया है? आपकी क्या situation है? देखिए आपको ये रेजोनेट कर भी सकती है, नहीं भी कर सकती है, ये कुछ परसेंट कर सकती है।
मुझे लग रहा है आपने बहुत ज़्यादा स्ट्रगल, ऑब्लिगेशंस और बहुत कुछ सहा है अपनी लाइफ में। ट्रस्ट नाम की कोई चीज़ ही नहीं रह गई, ऐसा लगता है आपको। अब मैं किस पे ट्रस्ट करूँ, आपको लगता है किस पे करूँ? जॉब करते हैं तो तब तक आपको, जब तक सैलरी नहीं मिल जाती तब तक आपको ट्रस्ट ही नहीं होता कि आप वाकई जॉब भी कर रहे हैं कि नहीं, सैलरी मिलेगी भी कि नहीं। मतलब हर चीज़ का, चाहे बिजनेस करते हैं तो जब तक पैसा नहीं आ जाता है तब तक आप डरते रहते हैं शायद ये मुझे मिलेगा भी कि नहीं, क्योंकि आपने धोखे बहुत खाए हैं, इतने ज़बरदस्त अपनों से। हाँ, बिट्रायल, धोखा खाया है। एंजल्स प्लीज़ बताएं, धोखे तो खाए हैं, आ गया मुझे समझ में। एंजल्स प्लीज़ बताएं, थ्री ऑफ कप्स, ये सेलिब्रेशन किस तरह का? आपने बहुत ज़्यादा स्ट्रगलफुल लाइफ देखी है, आपके आसपास कोई नहीं, कोई नहीं समझने वाला कि आपके अंदर क्या चल रहा है, क्या मंथन चल रहा है आपके अंदर, कोई नहीं समझ रहा है इस टाइम। और हर कोई अटैक अटैक एंड अटैक, हर तरह का अटैक ही मिल रहा है। एंजल्स प्लीज़ बताइए सेलिब्रेशन किस प्रकार का है? ओह, कॉन्फिडेंस होने का। आपकी लाइफ में शायद कोई आए हैं, आपको ऐसा फील होता है कि शायद ये मेरे लिए है। अब आप सोच रहे हैं मूव ऑन करें इस बेकार की सड़ी गली ज़िंदगी से। वाकई वाकई आपको ये लग रहा है क्योंकि फर्स्ट फोर कार्ड्स आपके रिवर्स आए हैं, बहुत ज़बरदस्त तरीके से झटके लगे हैं। सेलिब्रेशन का टाइम बनता है आपके लिए। Princess of cups, oh the sun card, oh but the emperor. और जो अब मिले हैं ना आपको, मुझे ऐसा लग रहा है वो इस तरह के हैं कि मैं जो कहूँ वही करो, उठ तो उठ, बैठ तो बैठ। और आपको ये लग रहा है कि अब मैं इन पे भी ट्रस्ट करूँ या नहीं करूँ। एंजल्स प्लीज़ बताएं, क्या इनको इस पर ट्रस्ट करना चाहिए अपने नए पर्सन पर, अपने नए रिलेशनशिप पर? आपको इस नए रिलेशनशिप पर ट्रस्ट करना चाहिए या आपने शायद कोई रिलेशनशिप नहीं है तो कोई बिजनेस का काम पर रिलेशनशिप का ज़्यादा समझ में आ रहा है मुझे, क्योंकि ये डोमिनेटिंग है, डायनामिक पर्सनालिटी है, ठीक है, बहुत कुछ अच्छा करते हैं, बहुत दुनिया इनको सलाम करती है, लेकिन आपके सामने ये थोड़ा सा डर जाते हैं, झुक जाते हैं। ये दुनिया को चलाते हैं और आप इनको चलाती हैं, ऐसा लगता है। आप चाहे कुछ भी नहीं कहती हैं, आप कोई शर्त नहीं रखते, आप कोई कमिटमेंट नहीं मांग रही हैं, लेकिन फिर भी ये आपके आगे झुक जाते हैं, मानते हैं इस बात को। और ये समटाइम कभी कहा भी हो कि मैं सिर्फ तुम्हारा ही हूँ, ये कहा भी है, क्योंकि यही सेलिब्रेशन भी आपको दिखा रहा है कि मैं सिर्फ तुम्हारा ही हूँ, लेकिन फिर भी आपको ट्रस्ट नहीं आ रहा। आप सोच रही हैं क्या ये मेरे साथ हो रहा है, क्या मेरे साथ इतना अच्छा हो भी सकता है कि नहीं?
लेकिन है किंग ऑफ वांड्स और अभी कोई बात नहीं चल रही है। एंजल्स प्लीज़ बताएं क्या situation है इनकी। देखिए, एक तो लीगल कोर्ट केस चल रहा है, कुछ ऐसा लग रहा है मुझे, कुछ लीगल केस ज़रूर चल रहा है इनके अगेंस्ट या इनके spouse के अगेंस्ट, और इनको कोई और मिल भी गया है, कोई सेलिब्रेशन है, कोई और मिल गया है, लेकिन वो फायर साइन के हैं ऐसा दिखाई दे रहा है, और थोड़ा सा डोमिनेटिंग भी है, और इस टाइम बात भी नहीं कर रहे हैं। ये क्या मतलब हुआ? दूसरा पर्सन भी इसी तरह का, इतना स्ट्रगल सहने के बाद भी दूसरा पर्सन भी इस तरह का। Oh my God, the tower moment, the eight of swords. Oh my God, मुझे ऐसा लग रहा है आपको कोई रास्ता ही नहीं सूझ रहा है, जिनका नाम A C G E I K M O Q S U W Y इनसे स्टार्ट होता है। आपको कोई रास्ता नहीं सूझ रहा, क्या करें क्या ना करें। मन में इच्छा है कि हाँ एक बार फिर से रीमैरिज या समथिंग लाइक that, कुछ ऐसा करने का मन है, रीयूनियन, रीमैरिज, एक लाइफ साइकिल से निकलकर दूसरी तरफ जाने का पूरी तरीके से मन है आपका, लेकिन प्लान नहीं है। एंजल्स प्लीज़ बताएं तो फिर इनको क्या करना चाहिए? Only one card, six of swords. Wait करना चाहिए ट्रांसफॉर्मेशन का। क्या वो कहते हैं, आपके पर्सन क्या कहते हैं? कभी ना कभी तो अनब्लॉक करेंगे। अभी ब्लॉक किया हुआ है शायद, या बात नहीं कर रहे हैं, जवाब नहीं दे रहे हैं, जब भी करेंगे वो बात ज़रूर करेंगे आपसे। आपको करना क्या चाहिए? Only one card please. Thank you so much. Eagle, see from higher perspective. देखिए हायर पर्सपेक्टिव से आपको देखना है, अपने दृष्टिकोण को पूरी ऊपरी तरफ से लेके जाना है। जैसे चील या बाज पूरी ऊपर की ताकत से विद इन सेकंड नीचे आते हैं, नो सेकंड मतलब इतनी ऊपर से एकदम से नीचे आते हैं और चपट्टा मारते हैं, इतनी दूर से देख लेते हैं, दूर दृष्टि जिसे कहते हैं, अवेकनिंग। ये आईज देखिए, ओनली वन आई। तो ये क्या कह रही है कि इतना अपनी अवेकनिंग, अपनी विजडम को इतना जगाइए कि आप देख पाएंगे एग्जैक्टली क्या है। क्या ये पर्सन आपको धोखा देंगे? क्या ये रिश्ता चल पाएगा? क्या आपसे आपकी इनका रीयूनियन हो पाएगा? क्या आप शादी हो पाएगी? क्या ये वापस आपसे कांटेक्ट करेंगे बड़े प्यार से, पॉजिटिव वे में? तो ये सारी चीज़ें आपको देखनी और समझनी है, ठीक है। Thank you so much for watching. अगर अभी भी आपको क्लियर नहीं हुआ, फिर भी रास्ता क्लियर नहीं है क्योंकि टू ऑफ वांड्स रिवर्स में आया है, ये आपका रास्ता बिल्कुल अभी भी क्लियर नहीं आया कि क्योंकि टावर मूवमेंट भी चल रही है, बहुत ज़्यादा परेशान है आप, रो रो के आपकी आंखें सुजा ली हैं आपने। इतना नहीं रोते हैं लेकिन फिर भी जब रोते हैं तो फिर बहुत तगड़ा। अगर फिर भी रास्ता नहीं सोच रहा ना इस रीडिंग के बाद भी, तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। Okay, wish you all the best. Thank you so much for watching and thank you and welcome जिन्होंने B D F G H ये वाला कार्ड सुना है, जिनके नाम इन अक्षरों से स्टार्ट होते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
आपकी रीडिंग, आपकी क्या situation है। देखिए ये जनरल रीडिंग है तो आपको मैच भी कर सकती है या कम मैच कर सकती है, रेजोनेट कर सकती है, ठीक है। तो थोड़ा सा देख लीजिएगा कि आ, क्या है। अगर बिल्कुल भी ना करे या situation मैच करती है और फिर भी रास्ता ना सूझे तो ज़रूर मुझे कांटेक्ट कीजिएगा, ठीक है। कई तरह के सॉल्यूशंस ज़रूर बताऊंगी मैं आपको। चलिए angels, thank you so much. Nexus of archangels, please बताएं। Oh, the hermit, queen of wands, oh my god, कुछ पेन है, ज़बरदस्त पेन और फिज़िकल इलनेस आपकी चल रही है आपकी लाइफ में, आपके पास, आपके साथ, आपके ऊपर या आपके घर में। आप एक सिंगल मदर भी मुझे समझ में आ रही हैं या फिर अनमैरिड हैं और एज काफ़ी हो चुकी है, काफ़ी एज मतलब जो गर्ल्स की एज होती है शादी की वो निकल चुकी है। ईश्वर से प्रार्थना करते हैं, इतना स्ट्रगल, इतना स्ट्रगल एंजल्स और ईश्वर आपने मुझे क्यों दिया, आपको ऐसा लगता है। बहुत ही इंट्यूटिव हैं आप, बहुत कुछ सहा आपने लाइफ में अकेले। देखिए सहने का मतलब ये नहीं है कि आप बिल्कुल गरीब थे और कुछ भी नहीं किया, सड़क पे आ गए, ऐसा नहीं। सहने का मतलब ये होता है कि मान लीजिए बहुत पैसा भी हो तो भी इंसान सहता ही है ना, हर इंसान दुखी है आजकल। कुछ तो अपने ही कर्म से हो जाता है और कुछ दूसरों के कर्म करते हैं, कुछ अपने Past Life कर्म करते हैं, कर्मास करते हैं और कुछ इस टाइम के कलेक्टिव कर्म, संचित कर्मा जिसे कहते हैं, प्रारब्ध कर्म और संचित कर्म, ये ज़रूर हमको देखना पड़ता है। और डीपली जाना हो तो एग्जैक्टली ASTROLOGY से पता चल जाता है, जो कि आप मुझसे भी दिखवा सकते हैं। करेक्ट रीडिंग आती है, करेक्ट सोल्यूशन मिलता है, तो लाइफ थोड़ी ईजी हो जाती है। हाँ, बहुत तकलीफ़ें, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें, मतलब no words. Oh my god. कभी आपने ये भी सोचा कि चलो संन्यासी ही बन जाएं, मुझे रहना ही नहीं इस दुनिया में, इतना इल्यूजन, इतना डिल्यूजन, इतने धोखे, इतना सेल्फिशनेस है सारी जगह, ये सब कुछ छोड़ के कहीं और ही चला जाता हूँ या चली जाती हूँ, नन बन जाती हूँ या कोई क्या कहते हैं किसी गुरुद्वारे में काम कर लेता हूँ या कर लेती हूँ, सन्यासन बन जाती हूँ, साध्वी बन जाती हूँ। ऐसा आपने सोचा है? आप थक चुके हैं इस जीवन से, बहुत ही लो स्पिरिट में अभी आप चल रहे हैं, चल रहे हैं, हो सकता है मैरिड हो सकते हैं आप, या आप चाह रहे थे शादी करना और एज निकल चुकी है, ये भी बात हो सकती है।
किसी गवर्नमेंट जॉब में भी आप हो सकते हैं और पूरी तरह से काम करने के बाद भी आपको लगता है बस अब थक गए यार, कब तक जॉब जॉब किया, वो सब किया, वो सब किया, फिजिकल इलनेस आ रही है, अब किसके लिए करूँ जॉब, कौन है मेरा, इस तरह की फीलिंग्स आ रही हैं आपको। एक नर्वस ब्रेकडाउन सा लग रहा है, कुछ नहीं कर सकते, कहाँ नहीं, कहीं नहीं जा सकते, कोई मेरी हेल्प के लिए नहीं, ऐसा आपको फील हो रहा है। ओ ओ three cards, thank you God, thank you. इतनी स्टकनेस, ओहो बिल्कुल, मतलब आपको लग रहा है कि मैं एक इंच भी अब कहीं नहीं हिल सकती, मुझे कुछ भी काम नहीं किया जा रहा, इतनी एंग्जाइटी, इतनी वरीज, इतना डिस्ट्रेस है, इतना बेट्रायल, बैक स्टैब किया है किसी ने आपके ऊपर, आपकी लाइफ में बैक स्टैबिंग, बैक स्टैबिंग की है। आता हूँ, आता हूँ या आती हूँ, करूँगी तुम्ही से ही शादी, या, या हम दोनों ज़रूर एक साथ होंगे, ये झूठे वादे, देयर इज़ समथिंग रॉन्ग, कुछ झूठा, कुछ गलत किया। इतनी इनोसेंसी आपके अंदर कि आप पहचान ही नहीं पाई या पाए, पहचान ही नहीं पाए क्या कैरेक्टर था सामने का। बहुत ही रिस्क टेकर थे आप, आपने बहुत ज़बरदस्त रिस्क भी लिया समाज से, अपने हर तरह के काम से, रिलीजन से। आपने कहा मैं सब कुछ छोड़ने के लिए तैयार हूँ। लड़का है लड़की, आपको मेल फीमेल कोई भी हो सकते हैं। अभी आपका ही चल रहा है ये situation ऐसे ही दिख रही है कि आप उनको निहार रहे हैं, खुश रहना चाहते हैं जीवन में, लेकिन कुछ और करके, पर उन, आपके लाइफ में थर्ड पार्टी आ गई, ऐसा दिख रहा है। और इसी वजह से आप बहुत ज़्यादा डिप्रेस में, डिप्रेशन में आ गए हैं। हेल्थ आपकी डामाडोल हो गई है। बहुत कुछ करना चाहते हैं, हाँ ये भी करूँगा, योगा मेडिटेशन ये सब करना है मुझे, कुछ हीलिंग का काम करना है, अपने ऊपर करना है, दूसरों के लिए हेल्प करनी है, मुझे बहुत कुछ करना है, बहुत कुछ करना है, यहाँ जाना है, बाहर जाना है, बाहर सेटल होना है, नई शादी करनी है या कुछ और करना है। लेकिन प्रॉब्लम्स ऐसी हैं कि ख़त्म होने की नाम ही नहीं ले रही, समाप्ति नहीं हो रही। एंजल्स प्लीज़ बताएं फिर तो क्या इनकी प्रॉब्लम्स कभी ख़त्म भी होंगी या नहीं, या जिनके बारे में ये सोच रहे हैं ये वापस आएंगे? इनकी प्रॉब्लम जिनके बारे में ही सोच रहे हैं वो वापस आएंगे, क्या उससे सोल्यूशन होगा? वाह, the star card, king of pentacles, oh the wheel of fortune. बिल्कुल आंसर तो फ्यूचर में तो बहुत अच्छा है, अभी कंडीशन ऐसी है, या तो आप बाहर रह रहे हैं या बाहर जाना चाहते हैं, और आपके पर्सन जिनके बारे में आप सोच रहे हैं वो काम आपका बिल्कुल पॉसिबल है, क्योंकि वो बड़े शांत हैं और साथ ही साथ वो बहुत स्ट्रगल किए हुए हैं वो भी, इसीलिए एकदम से नहीं बोल रहे, एकदम से नहीं बोल रहे। हो सकता है वो विर्गो हों, कन्या राशि, आप हो सकते हैं तुला राशि हो, फायर साइन के हो, मेष राशि हो, एरीज हो, क्योंकि बहुत बार गुस्सा भी आपको बहुत जल्दी आ जाता है। बहुत जल्दी जल्दी डिसीजन लेते हैं, बहुत जल्दी जल्दी डिसीजन रिस्क लेते हैं, बहुत जल्दी जल्दी डिसीजंस को मोड़ देते हैं। पहले कहा ये, फिर कहा वो, अच्छा गुस्सा आया तो ये तोड़ फोड़ समथिंग, मतलब दिमाग में ये चलता रहता है। आपकी लाइफ में तो वो हैं जिनके बारे में आप सोच रहे हैं, व्हील ऑफ फॉर्चून घुमा फिरा के लाइफ आपको वहीं के वहीं उनके पास ले ही आती है। एंजल्स प्लीज़ बताएं, वन कार्ड ओनली, क्या वाकई? हाँ वाकई वो आपकी लाइफ में है, लेकिन एंजल्स आपको दे रहे हैं लेकिन आप देख नहीं पा रहे। ऐसा लग रहा है कि आप सोच रहे हैं कि नहीं शायद ये भी नहीं है, मुझे शायद ऐसे ही अकेले ही रहना है, शायद वो थर्ड पार्टी में ही है, शायद वो मेरे लिए नहीं है। बहुत सारे बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं, क्योंकि मैं देख रही हूँ ना कि आप यहाँ बहुत ज़्यादा अभी एंग्जाइटी, वरीज और डिस्ट्रेस में हैं, बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है, आपको चूज़ नहीं कर पा रहे हैं अपनी लाइफ का डिसीजन। एक थॉट पैटर्न आपका सही तरीके से नहीं चल रहा है। बहुत सारे बिट्रायल देखे हैं, बैक स्टैबिंग आपने देखी है। अब सोच रहे हैं क्या करें। एंजल्स प्लीज़ बताएं, कोई एक, कोई एक, कोई एक solution. Which white witch be the light. देखिए आप, मैं कह रही हूँ ना कि या तो आप चाह रहे हैं कि अब मैं देश और दुनिया और दूसरों के लिए बहुत कुछ करूँ, लेकिन एंग्जाइटी बहुत ज़्यादा है, तो आप सबसे पहले अपनी हीलिंग लीजिए, कोई पर्सनल रीडिंग लीजिए, कुछ अच्छे काम कीजिए, गार्डनिंग का काम कीजिए, दूसरों के दुख दूर करने का काम कीजिए, अपने आप को हील करने की कोशिश कीजिए। आपके अंदर बहुत ज़बरदस्त विजडम है, बहुत बहुत सारी कलाएं हैं, बहुत सारा आर्ट्स आता है आपको, बहुत आर्टिस्टिक हैं आप, और उस, उस टैलेंट को, उस गॉड गिफ्टेड टैलेंट को बाहर निकालने का टाइम है। तो बी द लाइट, बहुत सारा प्लेटफॉर्म है दुनिया में आजकल। बी द स्टार, अपने विजडम को ऊपर तक लेके जाइए, वर्ल्ड फेमस बनने की कोशिश कीजिए। कोशिश इन द सेंस कि अपने कर्म को करते चलें, जो भी आपको अच्छा लगता है वो ज़रूर करते रहें, और आपकी लाइफ में वो मिरेकल तो होगा ही होगा जो आप सोच रहे हैं। जब तक आप अपने लिए डिसीजन नहीं लेते ना, तब तक कुछ हो नहीं पाता। तो अपनी लाइफ को, अपनी लाइफ के डिसीजन ज़रूर लें, अपने आप लें, उस पर एक्शन लेना ज़रूर सीखें। Thank you so much and wish you all the best. Bye bye.